हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में मैं कंडेंसर टॉपिक कंप्लीट करूंगा। ये कंडेंसर क्या होता है, ये आपका छठवां चैप्टर है रेफ्रिजरेशन उपकरण। तो कंडेंसर के बारे में बताऊंगा, कंडेंसर के अंदर फंक्शंस क्या हैं, इसके इसके टाइप्स क्या हैं कंडेंसर के, एसेंशियल रिक्वायरमेंट ऑफ कंडेंसर, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, वाटर कूल्ड कंडेंसर क्या होता है, एयर कूल्ड कंडेंसर क्या होता है, free and force convection condenser क्या होता है, फाउलिंग फैक्टर क्या है, हीट रिजेक्शन फैक्टर क्या है, ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट क्या होती है। तो आज हम इन सभी टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कंडेंसर होता क्या है। संघनित्र एक ऊष्मा विनियमित्र की तरह कार्य करता है जो उच्च ताप एवं उच्च दाब बाष्प की अवस्था परिवर्तित कर उसे निम्न दाब एवं निम्न ताप द्रव में परिवर्तित कर देता है। मेनली अगर हम कहें तो जो संघनित्र हमारा होता है, कंडेंसर होता है, वो क्या करता है, एक फेज को बाष्प के एक फेज से दूसरे फेज में चेंज कर देता है, मतलब कि बाष्प को जल में परिवर्तित कर देता है, द्रव में परिवर्तित कर देता है। तो condenser is a heat exchanger device, एक ऐसा डिवाइस है जो जिसका काम यही है कि super heating of high temperature which de super heating of high temperature vapour change the phase from vapour to liquid. ये क्या कर रहा है, वेपर को लिक्विड में बदल दे रहा है। उसके बाद संघनित्र जो है वो हमारे उसके कितने अवयव हैं, संघनित्र के मुख्य अवयव हैं संघनित्र, शीतलक मीनार, गर्म कुआं, पंप, ट्यूब एवं हैंडर। तो अब इनको हम चित्र के द्वारा समझते हैं कि हमारा ये किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ से हम देखते हैं कि ये यहाँ पे कंडेंसर लगा हुआ है। कंडेंसर कंडेंसर में एग्जॉस्ट स्टीम फ्रॉम टरबाइन आ रही है। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि यहाँ से जो हमारी स्टीम आ रही है, यहाँ से जो स्टीम आ रही है वो स्टीम हमारी कंडेंसर में आ रही है। तो स्टीम आ रही है वहाँ से, स्टीम का मतलब भाप आ रही है एक तरीके से। तो भाप को ये क्या करेगा, ये उसका फेज चेंज कर देगा, किसमें, भाप को किसमें बदल देगा, द्रव में। द्रव में बदलने के बाद ये भेज देगा। यहाँ पे हमारा वाटर टैंक लगा हुआ है, वाटर टैंक में हमारी दो चीजें इन कर रही हैं, एक तो कूलिंग वाटर, एक कूलिंग वाटर हमारे यहाँ से इन कर रहा है और दूसरा हमारा एयर इन कर रहा है। तो कूलिंग वाटर एयर मतलब कि वाट जो एयर हमारा है वाटर के कांटेक्ट में आते ही वाटर को क्या कर रहा है, ठंडा कर रहा है। और जो गर्म एयर हमारी जो है वो कहाँ ऊपर की तरफ से बाहर की तरफ चली जा रही है। और यहाँ से ये जो ठंडा वाला कूलिंग वाटर है, कूलिंग वाटर है वो इस पंप की सहायता से, इस पंप की सहायता से कंडेंसर को भेजा जा रहा है। और कंडेंसर में जो यहाँ से गर्म भाप आ रही है, जो ऊपर से इधर गर्म भाप आ रही है, उस गर्म भाप को ये क्या कर रहा है कंडेंसर, इस ठंडे पानी से इसको ठंडा करके नीचे की तरफ भेज रहा है, नीचे की तरफ इस तरफ भेज दे रहा है। और ये जो पानी वापस हमारा जो बचा हुआ पानी है यहाँ वापस की तरफ चला जाता है। और जो एयर यहाँ पे बचती है, जो एयर यहाँ पे बनती है, वो एयर हमारी इस तरफ आ जाती है। जो हमारा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट हमें यहीं से मिलता है, जो ठंडी एयर हमें मिलती है वो यहाँ से हमें मिलती है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट हमें यहाँ पे प्राप्त हो जाता है। अब जो हमारे यहाँ पे बचा हुआ जो कंडेंस्ड वाटर होता है, क्योंकि हमें हमें तो ठंडी हवा की ज़रूरत होती है, जो ठंडा पानी होता है हम उसको भेज देते हैं फिर से गर्म पानी में। गर्म पानी में पानी को यहाँ से ये पंप लगी हुई है जो इस वाटर को एक्सट्रैक्ट करेगी, एक्सट्रैक्ट करके फिर से इसमें भेज देगी। जो यहाँ पे एक कुआँ बना हुआ है, मान लो एक ये रिसीवर है, रिसीवर है जिसमें ये भेज दे रहा है, भेज दे रहे हैं हम बचे हुए पानी को। अब ये पानी क्या करेगा, फिर पंप लगा करके हम इसको कहाँ भेज देंगे, बॉयलर में। बॉयलर मैंने बताया ना कि अगर हम इसको यहाँ से फिगर को कंप्लीट करेंगे तो ये इस तरीके से कुछ फिगर बनेगा, जबकि यहाँ पे हमारा लगा होगा कुछ बॉयलर, बॉयलर या बाष्पित्र लगा होगा, बॉयलर यहाँ पे लगा होगा, यहाँ पे बॉयलर लगा होगा। तो बॉयलर क्या करेगा, इसको बॉयल करके फिर से भाप में बदल देगा। भाप में बदलने के बाद फिर से हमारी भाप कहाँ आ जाएगी, कंडेंसर में आ जाएगी। कंडेंसर क्या करेगा, फिर इससे ठंडा करेगा, फिर यही प्रक्रिया हमारी ये जो चक्र है इसके अंदर बार बार चलता रहेगा, जिससे हमें क्या होगा, हमें रेफ्रिजरेशन इफेक्ट यहाँ पे प्राप्त होगा, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट हमें ठंडी एयर हमें प्राप्त हो जाएगी। तो ये तो थी हमारी इसकी क्रियाविधि। अब हम देखते हैं कि संघनित्र सिलेक्शन ऑफ कंडेंसर, हम कंडेंसर का सेलेक्ट सिलेक्शन कितने तरीके से करते हैं। जैसे कि टीम में किसी भी प्लेयर का सिलेक्शन करना है तो हम उसकी क्षमता के अनुसार करते हैं, मतलब कि रेफ्रिजरेशन निकाय की क्षमता कि वो कितना ज़्यादा ठंडा करता है। इस्तेमाल किए गए रेफ्रिजरेंट का प्रकार कि उसमें कौन सा वाला रेफ्रिजरेंट पड़ा हुआ है और कौन सा रेफ्रिजरेंट अच्छा काम करता है। प्रयोग शीतलन विधि के आधार पर, मतलब कि इसकी शीत, इसमें शीतलन विधि कौन सी है, इस पे कितना ये ठंडा कर सकता है। तो इस माध्यम, इन तीनों माध्यमों से हम क्या करते हैं कि जो हम कंडेंसर को खरीदने जाते हैं या फिर कंडेंसर हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम जगह जगह पे लगाते हैं। जैसे मान लीजिए हम ट्रैक्टर में लगा रहे हैं तो कौन सा वाला कंडेंसर लगाना है, घर में लगा रहे हैं तो कौन सा वाला कंडेंसर लगाना है। तो हम इन तीनों विधियों के हिसाब से हम कंडेंसर का सिलेक्शन करते हैं। These are the three selection of the condenser. अब हम बात करते हैं नेक्स्ट चैप्टर की, नेक्स्ट टॉपिक की। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है नेक्स्ट टॉपिक है संघनित्र क्षमता, मतलब कि कंडेंसर कैपेसिटी क्या होती है, कैपेसिटी ऑफ कंडेंसर। हमने आपको पहले ही बताया कि कंडेंसर का काम क्या होता है कि ये द्रव को किसमें सॉरी ऊष्मा को किसमें परिवर्तित कर देता है, द्रव में। भाप को, जो भाप है उसको ऊष्मा उसमें से निकाल करके, ऊष्मा मतलब हीट, हीट उसको निकाल करके, हीट निकालना मतलब एक्सट्रैक्ट करना, हीट एक्सट्रैक्ट करके उसे किसमें परिवर्तित कर देता है, लिक्विड में परिवर्तित कर देता है। तो इसकी, इसी परिवर्तन करने की क्षमता को ही हम कहते हैं कंडेंसर कैपेसिटी। अब देखिए इसमें क्या लिखा है, ये संघनित्र, यह संघनित्र द्वारा, यह संघनित्र द्वारा गर्म बाष्प रेफ्रिजरेंट से ऊष्मा निकालकर उसे द्रव में परिवर्तित करने की क्षमता को प्रदर्शित करता है। ऊष्मा संघनित्र माध्यम को स्थानांतरित कर दी जाती है। संघनित्र क्षमता निम्न घटकों पर निर्भर करती है। नंबर एक, मटेरियल, कैसा मटेरियल हम यूज कर रहे हैं। नंबर दो, संघनित्र माध्यम एवं गर्म बाष्प रेफ्रिजरेंट का मिश्रण, मतलब कि हम किस तरीके का रेफ्रिजरेंट उपयोग कर रहे हैं तो वो भी हमारा डिपेंड करता है इसकी कैपेसिटी पर। तापांतर, तापांतर हमारा होता है डेल्टा टी। अब ये डेल्टा टी क्या होता है, डेल्टा टी बराबर होता है हमारा टी टू माइनस के T one, T two minus के टी वन, जहां पे हमारा टी टू हमारे हमेशा हायर टेम्परेचर होगा, टी टू माइनस के टी वन, टी टू हमारा होगा ये हायर टेम्परेचर होगा और ये वाला हमारा होगा लोअर टेम्परेचर। और ये हमारा जो हायर टेम्परेचर होगा ये किसका टेम्परेचर होगा, ये भाप का टेम्परेचर होगा, क्योंकि जो हमारी भाप होती है उसमें सबसे ज़्यादा ऊष्मा होती है तो उसका जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। और जो हमारा टी वन होता है वो लोअर टेम्परेचर होता है। ये कंडेंसर के बाद वाला कंडेंसेट, कंडेंसेट वाष्प का होता है जो हमारे कंडेंसर के द्वारा हो चुकी होती है प्रक्रिया। उसके बाद हम बात करते हैं ऊष्मा निष्कासन गुणांक की, हीट रिजेक्शन फैक्टर क्या होता है, मतलब कि हम कितनी हीट निकाल रहे हैं तो उसका हम पहले से पता भी कर सकते हैं कि हम अपने मतलब कि कंडेंसर से कितनी हीट निकाल सकते हैं इस ये मतलब कि, तो हम उस फैक्टर को पहले से ही कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसकी डेफिनेशन को देख लीजिएगा। यह संघनित्र पर निष्कासित ऊष्मा तथा उत्पन्न रेफ्रिजरेशन प्रभाव का अनुपात होती है। मैंने बताया था आप लोगों को कि जो हमारा रेफ्रिजरेशन, मान लीजिएगा ये हमारा सिंक है, ये हमारा है सिंक, ठीक है, और बीच में हमारा यहाँ पे रेफ्रिजरेटर लगा हुआ है और नीचे की तरफ मैंने लगा दिया सोर्स।
ठीक है, और इसका टेम्परेचर है T2 और इसका टेम्परेचर है हमारा T1, ठीक। और यहाँ से हमारा कोई भी W काम हो रहा है, मतलब कि ये कितना काम ले रहा है हमारा, W काम ले रहा है। यहाँ से जब हम इसे W एनर्जी देंगे तो ये हमारा रेफ्रिजरेटर काम करेगा और यहाँ से कितनी ऊर्जा खींचेगा, मान लिया इसने यहाँ से Q1, Q1 ऊर्जा को खींचा और बाहर इसने निकाल दिया Q2 को, यहाँ पे Q2 को बाहर निकाल दिया। तो जितनी ऊर्जा, मान लीजिए ये हमारा कमरा है, इसमें से ये गर्म है, ये कमरा हमारा गर्म है, इसी को ठंडा करना है, तो इसको ठंडा करने के लिए जितनी ऊष्मा यहाँ से निकाली गई है, जितनी ऊष्मा यहाँ से निकाली गई है उसी को हम बोलते हैं refrigeration effect, R E, refrigeration effect हम उसी को बोलते हैं, Q1 बराबर RE। तो यहाँ से हमारी जो ऊष्मा निकाली गई है Q1, तभी तो इसमें हमारा ठंडा ठंडक उत्पन्न हुई है ना, मतलब कि इस रूम पे कब फर्क पड़ा, जब हमने इस रूम में से Q1 ऊष्मा को निकाल दिया इस रेफ्रिजरेटर के द्वारा। यहाँ पे हमारा रेफ्रिजरेटर लगा हुआ है जिसके द्वारा हमने Q1 ऊष्मा को बाहर छोड़ दिया है उस तरफ। तो वही है यहाँ पे रेफ्रिजरेशन प्रभाव, मतलब कि कितनी ऊष्मा को बाहर निकाला इसने और निष्कासित ऊष्मा, निष्कासित कितनी ऊष्मा इसने बाहर निकाल दी। ये देखो Q2 ऊष्मा इसने निकाल दी है। बात समझ में आई कि नहीं? उसके बाद हम देखते हैं कि HRF बराबर हो गया हमारा, मान लीजिए इसने C लिया है, कोफिशिएंट के हिसाब से इसने C मान लिया है उसे। It is defined as the ratio of heat rejected and condensate, मतलब कंडेंसर के हिसाब से QC ले लिया है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट को RN से दर्शाया है। तो HRF is equal to हो गई QC बटे RN। अब हम जानते हैं कि संघनित्र में QC बराबर होता है RN प्लस के W। अब ये QC बराबर RN प्लस के W कैसे हो गया, क्योंकि ये हमारा QC है, ये जो हमारा बाहर की तरफ जा रहा है, तो ये हमारा इस तरीके से हो गया है जो बाहर की तरफ जाता है। मैंने पहले ही बताया था कि जैसे मान लीजिए Q2 बाहर की तरफ जा रहा है तो Q2 बराबर हमारा हो जाएगा Q1 प्लस के W, Q1 प्लस के W, ठीक है। तो ये जब हमारा हो गया Q, QC बराबर हो गया हमारा Q1 प्लस के W, ठीक है। तो जो Q1 प्लस के W हो गया, तो इसमें से जो हमारा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है वो क्या है, Q1 है। तो हम Q1 की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, मतलब कि हमारा Q2 बराबर हो जाएगा RN प्लस के W, RN प्लस के W।
ये क्यों हो गया? क्योंकि आर एन हमारा बराबर है किसके, क्यू वन के, आर एन हमारा क्यू वन के बराबर है। तो यहाँ से हमारा क्यू सी और क्यू सी हमारी किसके बराबर है, यहाँ पे क्यू टू के बराबर है। तो क्यू सी बराबर हमारा आर एन प्लस के डब्ल्यू होता है। तो एच आर एफ बराबर क्या हो जाएगा, फिर एच आर एफ में हम ये क्यू सी की वैल्यू हम इसमें रख देंगे, इस इक्वेशन में हमने क्यू सी की वैल्यू रख दी, तो यहाँ पे हमारा कितना मान आ गया, H R F is equal to R N plus के डब्ल्यू बटे आर एन, यानी कि इज इक्वल टू बराबर हो जाएगा ये। ये हमारा कैसे आ गया, वन प्लस के डब्ल्यू बटे आर एन, ये इस तरीके से आ गया। मान लो हमने इसको डिवाइड कर दिया, इसमें इसको हमने डिवाइड कर दिया दो सेक्शन में, आर एन बटे आर एन, आर एन बटे आर एन और प्लस के डब्ल्यू बटे आर एन, डब्ल्यू बटे आर एन, क्योंकि दोनों का अगर हर समान है तो हम इसे यहाँ पे केवल आर एन लिखते हैं और आर एन प्लस के डब्ल्यू ऊपर जोड़ देते हैं। तो इस तरीके से जब हमने इसे एक्सट्रैक्ट किया तो आर एन से आर एन कैंसिल हो गया, यहाँ वन बच गया, डब्ल्यू आ गया, डब्ल्यू बटे आर एन आ गया। अब हम जानते हैं कि जो हमारी सी ओ पी होती है, C O P is equal to होता है, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, C O P is equal to होता है रेफ्रिजरेशन इफेक्ट बटे वर्क डन, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट बटे वर्क डन। तो सीओपी बराबर होता है रेफ्रिजरेशन इफेक्ट बटे वर्क डन। तो यहाँ पे लिखा हुआ है वर्क डन बटे रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, यहाँ पे ये उल्टा लिखा हुआ है। तो उल्टा लिखा हुआ है मतलब कि हम सीओपी को क्या करेंगे, एक बटे सीओपी कर देंगे। यहाँ से, यहाँ से अगर हम निकालेंगे डब्ल्यू बटे आर एन, डब्ल्यू बटे आर एन, अगर हम इसको उल्टा कर देंगे तो यहाँ से ये हमारा हो जाएगा वन बटे सीओपी, वन बटे सीओपी यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से ये हमारा एच आर एफ का मान आ गया। इस फार्मूले को अच्छे तरीके से याद कर लो। एच आर एफ कुछ नहीं होता है, वन प्लस के वन बटे सी ओ पी होता है, बस इतना याद रखना है। एच आर एफ निम्न बातों पर निर्भर करता है। नंबर एक, नंबर एक coefficient of performance C O P पे, उसके टेम्परेचर पे, कंडेंसर के टेम्परेचर पे और बाष्पित्र के टेम्परेचर पे निर्भर करता है। अब हम बात करते हैं संघनित्र के प्रकार, टाइप्स ऑफ कंडेंसर। तो कंडेंसर हमारे तीन प्रकार के होते हैं। नंबर पहला होता है हमारा एयर कूल्ड और नंबर दो होता है वाटर कूल्ड, नंबर तीन होता है एवोपरेटिव। तो एयर कूल्ड कंडेंसर के बारे में हम सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि एयर ये क्या होता है, जिसमें हवा का प्रवाह करके हमें, हवा के प्रवाह करके हम किसी भी चीज को अगर ठंडा कराएं तो वो हमारा एयर कूल्ड हो गया। पानी का प्रवाह करके अगर हम एयर का, मतलब कि इसमें हम एयर का प्रवाह करके ठंडा, ठंडक प्रवाह प्राप्त करें तो वो हमारा एयर कूल्ड हो जाएगा। और अगर हम पानी का प्रवाह करके वाटर का, तो वो हमारा हो जाएगा वाटर कूल्ड। और तीसरे वाले में अगर हम एयर प्लस वाटर, दोनों का प्रयोग करके अगर हम कंडेंसर रेफ्रिजरेशन इफेक्ट प्राप्त करें, कंडेंस्ड करा के हम इसको ठंडा कराएं, तो ये हमारा हो जाएगा वाष्पित्र संघनित्र। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं air cooled condenser. Air cooled condenser क्या होता है? अभी मैंने बताया इस संघनित्र में शीतलक माध्यम के रूप में वायु का प्रयोग किया जाता है। संघनित्र में गर्म रेफ्रिजरेंट से ऊष्मा को वायु द्वारा निम्न दो विधियों से दो विधियों द्वारा बाहर निकाला जाता है। मतलब कि कंडेंसर में से हम क्या करेंगे, पानी में से हीट को रिमूव करेंगे, जिससे जो हमारी दो विधियां होती हैं, एक होती है हमारी नेचुरल, नेचुरल मतलब कि प्राकृतिक विधि, दूसरी होती है हमारी कृत्रिम संचरण, फोर्स्ड सर्कुलेशन, या फिर हम इसे बोल सकते हैं कृत्रिम आर्टिफिशियल, जो हमने बनाई हो। पहली तो हमारी नेचुरल है, बनाई हमने भी है, लेकिन उसमें हम क्या करेंगे, नेचुरल हवा का प्रयोग करेंगे। दूसरी वाली कृत्रिम है तो हम उसमें फैन वगैरह लगा के प्रयोग करेंगे। अभी आगे देखो इसकी डेफिनेशन क्या होगी। देखिए, प्राकृतिक संचरण विधि, नेचुरल सर्कुलेशन मेथड। संघनित्र में वायु संघनित्र नलियों पर प्राकृतिक संचरण विधि द्वारा प्रवाहित होता है। जब वायु इन गर्म नलियों के संपर्क में आता है तो नलियों के अंदर की ऊष्मा वायु को स्थानांतरित हो जाती है। मतलब कि जो ऊष्मा होती है वो नलियों से वो हवा में चली जाती है और गर्म वायु अपेक्षाकृत हल्का होता है तथा स्वतः नलियों के ऊपर से बाहर वायुमंडल में निकल जाता है। मतलब कि जो वायु होती है वो इस तरीके से गर्म होकर के वहां से हट जाती है, हल्की हो जाती है तो हट जाती है। उसके बाद इस गर्म, इस प्रकार गर्म बाष्प रेफ्रिजरेंट ठंडा होकर के द्रव में परिवर्तित हो जाता है। इस विधि में वायु धीरे धीरे नलियों के ऊपर से प्रवाहित होती है। सिंपल सी बात है, जब नेचुरल तरीके से प्रवाहित कराओगे तो वायु का जो मतलब कि एटमॉस्फेयर में जो वायु हवा प्रवाहित हो रही होगी उसी तरीके से हवा प्रवाहित होगी धीरे धीरे। इसमें देखिएगा, इसमें हम बात करते हैं यहाँ पे चित्र से अगर समझेंगे तो ये इस ऊपर से जो हमने पढ़ा है वो यहाँ से आप आराम से बना के लिख सकते हैं। देखिएगा इसमें क्या हुआ है, सिंपल सा एक फ्रेम में एक ट्यूब को इस तरीके से घुमा के बैंड कर दिया गया है, इस तरीके से बैंड करके इस तरीके से जोड़ दिया गया है। यहाँ से हमारा वेपर इन कर रहा है और लिक्विड आउट कर रहा है। तो इसका मतलब है इसको इतना ज्यादा इतना ज्यादा घुमाया गया है कि जब यहाँ से हमारी वेपर जो गर्म बाष्प होगी, जब यहाँ से इन करेगी, यहाँ से इन करेगी, ये देखो तीर का निशान उल्टा लगा हुआ है, जब यहाँ से इन करेगी वेपर तो यहाँ से ये इन करने के बाद यहाँ जाएगी अंदर पाइप में, और ये तब तक हम इसे पाइप को अंदर रखेंगे, मतलब कि जब तक ये ठंडी होकर के कंडेंस्ड होकर के बाहर नहीं आ जाती है। मतलब कि हम कंडेंसर इतना बड़ा बनाएंगे कि जब हम यहाँ से हमारी एयर एंटर करे और बाहर हमारा लिक्विड ही निकले, मतलब कि एकदम से ठंडा हो जाए।
तो इसमें क्या होता है कि हमारा जो हवा होती है, हवा क्या करती है, वो सीधा इस पाइप के ऊपर कांटेक्ट करती है। इस पाइप के ऊपर ये जितनी जगह पे पाइप मुड़ा हुआ है हर जगह ये हवा इसके कांटेक्ट में आती है, ठंडी हवा। और जैसे ही ठंडी हवा इसके कांटेक्ट में आती है तो वो क्या करती है कि इसमें जो गर्म बाष्प है, जो गर्म बाष्प इसमें जा रही है, उस बाष्प को, बाष्प से वो ऊष्मा को अपने अंदर ले लेती है। मतलब कि हवा उसके संपर्क में आते ही गर्म हो जाती है। और जो गर्म हवा होती है वो बहुत ही ज़्यादा हल्की होती है, तो हल्की हवा वापस एटमॉस्फेयर में चली जाती है, वापस हॉट एयर वापस चली जाती है। और फिर यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पर क्या होता है कि ठंडी हवा फिर से आ जाती है। तो इस तरीके से ये प्रक्रिया चलती रहती है और लास्ट में हमें कंडेंस्ड वाटर प्राप्त हो जाता है, यानी कि लिक्विड प्राप्त हो जाता है। तो ये हो गई हमारी नेचुरल विधि, ठीक है। नेचुरल के बाद हम बात करते हैं कृत्रिम, कृत्रिम संचरण विधि। तो कृत्रिम संचरण विधि में क्या होता है, जैसा कि मैंने बताया कि उसमें नेचुरल तरीके से हवा बह रही थी। अब इसमें क्या है, फिगर में देखिएगा कि इसमें एक मोटर लगा करके एक पंखे का प्रयोग कर दिया गया है। इस संघनित्र में वायु प्रवाह के लिए एक पंखे या ब्लोअर का इस्तेमाल किया जाता है। पंखे या ब्लोअर के कारण वायु प्रवाह की गति बढ़ जाती है। ट्यूबों के ऊपर फिन्स लगे होते हैं जो ऊष्मा अंतरण की दर को बढ़ा देते हैं। फिन्स मतलब कि जिस तरीके से आपने बाइक का इंजन देखा होगा, बाइक में इस तरीके से ऊपर की तरफ फिन्स निकले रहते हैं, इस तरीके से फिन्स निकले रहते हैं जिनमें एयर, एयर कांटेक्ट में आती है तो वो उसको इंजन को ठंडा करती रहती है। इसी तरीके से इसमें हमारा फिन्स लगा रहता है, फिन्स निकले रहते हैं। जब इंजन बाइक का देखोगे उसमें उसका जो कंडेंसर रहता है वो ठीक नीचे रहता है बाइक का इंजन। उसके बाद हम देखते हैं फिन्स के द्वारा ठंडा करता है। अब ये हमारे कितने प्रकार के होते हैं, ये हमारे दो प्रकार के होते हैं। एक होता है बेस माउंटेड वायु शीतलक, एक होता है हमारा रिमोट, मतलब कि जो रिमोट से चलाया जाता है, जैसे हमारा एसी वगैरह हुआ और जो हमारा ट्रैक्टर वगैरह में लगाया जाता है एक बार वो रिमोट से नहीं चलाया जाता है। तो ये दो प्रकार के होते हैं। उसके बाद इसकी क्षमता 10 टन से 125 टन तक होती है। उसके बाद हम बात करते हैं जल शीतलक संघनित्र की, वाटर कूल्ड कंडेंसर। तो water cooled condenser is nothing means that जिसमें हम वाटर का प्रयोग करें ठंडा करने के लिए तो वो हमारा वाटर कूल्ड कंडेंसर हो गया। ये हमारा तीन प्रकार का होता है। पहला होता है खोल एवं ट्यूब संघनित्र, सेल एवं ट्यूब, मतलब कि एक ऐसा खोल लगा दिया जाएगा, इस तरीके का खोल लगा दिया जाएगा और इसके अंदर हम क्या लगा देंगे, ट्यूब लगा देंगे, इस तरीके ट्यूब लगा देंगे। तो हम क्या करेंगे, ट्यूब के अंदर हम हॉट एयर को प्रवाहित कराएंगे और जो वाटर नहीं, चलो ट्यूब के अंदर नहीं, एक बार फिर देख लेते हैं।
हाँ, दूसरा होता है खोल एवं कुंडली संघनित्र, तीसरा होता है दोहरे नली, दोहरी नली, दोहरी मतलब डबल, जिसमें डबल पाइप का यूज किया गया हो। तो पहला वाला हम चलते हैं खोल एवं ट्यूब संघनित्र। इसमें क्या होता है, इस संघनित्र में एक सिलेंडर की आकृति वाला खोल होता है जिसमें सीधे नलियां नलियां खोल के समांतर व्यवस्थित होती हैं। संघनित्र जल इन नलियों में प्रवाहित होता है, मतलब कि जो नल, जो वाटर है वो किसमें प्रवाहित होगा, जो हमारा वाटर है वो प्रवाहित होगा पाइप में, ठीक है, वाटर पाइप में प्रवाहित होगा। संघनित जल नलियों में प्रवाहित होता है तथा नलियां स्टील और कॉपर की बनी होती हैं, स्टील और कॉपर की बनी होती हैं, ये याद रखना है। रेफ्रिजरेंट खोल के अंदर प्रवाहित होता है, इसमें इस गर्म रेफ्रिजरेंट की ऊष्मा नलियों के अंदर बहते हुए जल को स्थानांतरित हो जाती है। गर्म जल नलियों के रास्ते संघनित्र से बाहर निकल जाता है। अब देखिए ये कैसे काम करता है, हम चित्र के अनुसार देखते हैं। ये सारी विधि चित्र के अनुसार ही आपको याद हो जाएगी। देखिएगा इसमें ये एक खोल लगा हुआ है, इस खोल के अंदर आप देखिएगा ये जो पाइप लगे हुए हैं, ये जो पाइप लगे हुए हैं, पाइप में हमारा एक तरफ से हमारा वाटर इन कर रहा है, इन कर रहा है और एक तरफ से हमारा वाटर आउट कर रहा है। ये देखिएगा, तो वाटर इन कर रहा है, ये ठंडा वाटर हम इसके अंदर भेजते हैं और जो वाटर हमारा गर्म हो जाता है वो हमारा बाहर की तरफ चला जाता है, ठीक है। और जो हमारा गैस होता है, जो रेफ्रिजरेंट होता है, वो हम क्या करते हैं, ये बाहर इसके अंदर इसमें हम प्रवाहित कराते हैं। जो हमारा इस पाइप से जैसे ही टच में आएगा तो वो ठंडा हो जाएगा और पानी गर्म हो जाएगा और गर्म पानी इस तरीके से हमारा बाहर निकल जाएगा। ये इसका सिंपल तरीका है। अब हम बात करते हैं खोल एवं कुंडली संघनित्र। इसमें क्या होता है कि जो वाटर ट्यूब थे उस वाटर ट्यूब की जगह पे हम सिंपली कुंडली का प्रयोग करते हैं। मतलब कि इस प्रकार के संघनित्र में नलियों के स्थान पर कुंडली का प्रयोग किया जाता है। कुंडली के अंदर जल प्रवाहित होता है तथा इन कुंडली के ऊपर गर्म बाष्प रेफ्रिजरेंट प्रवाहित होता है। अब इसमें क्या है, हम इसमें एक कॉयल लगा देते हैं। कॉयल के अंदर हम क्या करते हैं, वाटर को प्रवाहित कराते हैं। वाटर एक तरफ से हमारा इनलेट करता है और दूसरी तरफ से हमारा आउटलेट करता है और इसमें इसमें हम प्रवाहित कराते हैं वेपर को, ठीक है। जो हमारा हॉट वेपर रहेगा, हॉट वेपर यहाँ से इन करेगा और यहाँ से हमारा कंडेंसेट जो हमारा वाटर लिक्विड बन करके निकलेगा वो यहाँ से हमारा निकलेगा। तो ये ये फिगर आप लोग बना लीजिएगा, एग्जाम में फिगर बहुत ज़रूरी है, फिगर बनाना है, ठीक है, और इसको फिगर बना के बताना है। उसके बाद बात करते हैं हम दोहरे नली संघनित्र, इसके लाभ भी देख लेना है। संरचना सिंपल है, वक्राकार होने के कारण उच्च कुल ऊष्मा अंतरण गुणांक होता है, इनका जो ऊष्मांतरण गुणांक है वो अच्छा होता है और 35 किलोवाट के लिए ये उपयुक्त हैं, ठीक है। और दोहरे नली संघनित्र में क्या होता है, इसके चित्र से ही समझ लेते हैं। देखिए इसमें दो नलियों का प्रयोग किया गया है बस, और कुछ भी नहीं है। दो नलियों का प्रयोग किया गया है जिसके बीचों बीच में हम वाटर का प्रयोग करेंगे। वाटर यहाँ से हमारा आउट हो रहा है, ठीक है, और यहाँ से हमारा वाटर इन हो रहा है, ठीक है, यहाँ से वाटर इन हो रहा है और यहाँ से हमारा वाटर आउट हो रहा है। तो इसमें हमारा जो क्या है, रेफ्रिजरेंट हमारा यहाँ से आउट हो रहा है, रेफ्रिजरेंट कंडेंस्ड हो जाएगा, यहाँ से जो लिक्विड में बदल जाएगा, यहाँ से हमारा वेपर रेफ्रिजरेंट इन करेगा। सिंपल सी इसकी विधि यही है। इस चीज को आप लिख लीजिएगा। इस संघनित्र में दो नलियां होती हैं, पहला संघनित्र जल नली तथा दूसरा रेफ्रिजरेंट नली। यह दोनों नलियां इस प्रकार व्यवस्थित होती हैं कि रेफ्रिजरेंट नली जल नलियों के अंदर होता है। नलियों में जल तथा रेफ्रिजरेंट का प्रवाह विपरीत दिशा में होता है। मतलब कि ये पाइप के अंदर एक पाइप होता है, जैसे मान लीजिए एक बड़ा पाइप और उसके अंदर ये एक छोटा सा पाइप, ये एक बड़ा पाइप है, इसके अंदर ये एक छोटा पाइप। जो बड़ा वाला है उसके अंदर हमारा रेफ्रिजरेंट प्रवाहित हो रहा है और जो छोटा वाला है उसके अंदर हम जल प्रवाहित करा रहे हैं। सिंपल। रेफ्रिजरेंट के बारे में मैंने आपको बताया ही है, अमोनिया रेफ्रिजरेंट, CO2 refrigerant, ठीक है, NH3, CO2। उसके बाद हम बात करते हैं बाष्पित्र संघनित्र। जैसा कि मैंने बताया था कि इसमें हम वायु तथा जल दोनों का प्रयोग करते हैं, तो किस तरीके से प्रयोग करते हैं ये देख लीजिएगा। इसमें हमारा क्या है कि ये एक एलिमिनेटर लगा हुआ है, एलिमिनेटर लगा हुआ है। एलिमिनेटर का मतलब है किसी भी चीज़ को एलिमिनेट करना। ये एलिमिनेटर का जो यहाँ पे काम, काम है वो मेन काम ये है कि जो ये एयर हमारी बाहर जा रही है, एयर जो हमारी बाहर जा रही है, जो गर्म हवा बाहर जा रही है, वो ये यहाँ से जो पानी है हमारा, पानी को ये वापस भेज देता है, एक्सट्रैक्ट कर देता है और एयर को हमारा ऊपर भेज देता है। ये एलिमिन-, एलिमिनेटर का काम है। उसके बाद इसमें ये जो पाइप लगा हुआ है, ये वाला जो पाइप लगा हुआ है, इसमें हमारा रेफ्रिजरेंट वेपर इन करेगा और यहाँ से हमारा कंडेंस्ड रेफ्रिजरेंट हमारा आउट होगा, कंडेंस्ड यहाँ से, ठीक है। और उसके बाद ये हमारा वाटर टैंक है, वाटर टैंक है, जो वाटर टैंक हमारा क्या करेगा, यहाँ से ये कूलिंग वाटर है, यहाँ से ये हमारा पंप में जाएगा। ये यहाँ पे देखो पंप लगा हुआ है, पंप क्या करेगा, वाटर को ऊपर की तरफ इस तरीके से फे-, फेंकेगा, ठंडे हुए पानी को इस तरीके से। और यहाँ पे हमारे ये नोजल लगे हुए होंगे, नोजल, नॉलेज, नोजल के माध्यम से ये पानी छिड़क जाएगा इस पाइप के ऊपर।
जैसे कि आप लोगों ने दवाई छिड़कने वाली मशीन देखी होगी जिसमें नाजिल लगा रहता है और हम खेत में दवाई का छिड़काव करते हैं, उसी तरीके से इसमें नाजिल लगा हुआ है और यहाँ पे हमारा जो पाइप लगा हुआ है उसके ऊपर जब हमारा इसके अंदर जो गर्म बाष्प जा रही है इसके ऊपर ठंडा पानी जैसे ही गिरेगा तो वैसे ही ये क्या करेगा, इस गर्म बाष्प को ठंडा कर देगा और हमें यहाँ पे कंडेंस्ड लिक्विड प्राप्त हो जाएगा। अब हम बात करते हैं फाउलिंग गुणांक की। फाउलिंग गुणांक क्या होता है? जल शीतलन विधि में जल विभिन्न स्रोतों से प्राप्त होता है, जिसके कारण जल में विभिन्न प्रकार के लवण तथा बाहरी कण आ जाते हैं। यह पदार्थ संघनित्र ट्यूबों पर जमा हो जाते हैं, जिसे हम जल फाउलिंग कहते हैं। मतलब कि जो ट्यूबों पर जमा हो जाते हैं जल के कण, उन्हें हम वाटर फाउलिंग कहते हैं। तो फाउलिंग फैक्टर संघनित्र में यह प्रदर्शित करता है कि जमाव के कारण रेफ्रिजरेंट से ऊष्मा जल में प्रवाहित होने पर कितना अवरुद्ध हो रहा है, मतलब कि इससे कितना रुकावट आ रहा है, जो जो कण हमारे जम गए हैं उससे रुकावट कितना आ रहा है। तो फाउलिंग फैक्टर ऊष्मा अंतरण गुणांक जो हमारा होता है उसका उल्टा होता है। मतलब कि जैसे मान लीजिएगा हमारा यहाँ से देख लीजिएगा कॉपर ट्यूब, ये हमारा दो तरीके से होता है। पहला कॉपर ट्यूब जिसमें हमारा रेफ्रिजरेंट ट्वेल्व और रेफ्रिजरेंट वाइस का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें हमारा इसका जो फाउलिंग गुणांक होता है वो इतना होता है, ठीक है, फाउलिंग गुणांक। अगर हम ऊष्मा गुणांक की बात करें तो जो हमारा ऊष्मा गुणांक है वो इसका एक बटे हो जाएगा, एक बटे फाउलिंग फैक्टर, फाउलिंग फैक्टर, ठीक है। तो इसी तरीके से स्टील की नली में अमोनिया का इस्तेमाल किया जाता है तो उसका फाउलिंग फैक्टर हमारा ये है। तो ये हमारा ऊष्मा अंतरण गुणांक क्या हो जाएगा, ऊष्मा अंतरण गुणांक मतलब कि हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट हमारा हो जाएगा एक बटे फाउलिंग फैक्टर, ठीक। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद कुल ऊष्मा अंतरण गुणांक क्या होता है, ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट। तो हम जानते हैं कि Q is equal to U A delta T होता है, मतलब गया U बराबर हमारा होता है Q A delta T, जहाँ पे हमारा दिया गया है कि Q बराबर हमारा ऊष्मा अंतरण की मात्रा है, U बराबर कुल ऊष्मा अंतरण है, ओवरऑल हीट ट्रांसफर और अमाउंट ऑफ हीट ट्रांसफर, मतलब कि ओवरऑल कितनी हीट ट्रांसफर हो रही है और कितनी हीट इसने एक्सट्रैक्ट की। संघनित्र का क्षेत्रफल कितना था, तापांतर कितना था, तापांतर आप जानते ही हैं T two minus T one. तो ये आर बराबर मतलब कि जो थर्मल रेजिस्टेंस होता है आर बराबर होता है एक बटे यू ए। यू ए मतलब यू का मतलब total overall heat transfer, A का मतलब संघनित्र का क्षेत्रफल। तो ये आप लोगों को याद रखना है। Q बराबर डेल्टा T बटे R, मतलब कि जो हमारा Q है ऊष्मा अंतरण बराबर हो जाएगा, ऊष्मा अंतरण की मात्रा बराबर हो जाएगी डेल्टा T मतलब टी टू बटे T one, sorry T two minus के टी वन बटे आर, और आर बराबर हमारा ये दिया गया है, जो ये आर का मान है, आर का मान यहाँ से यहीं पे लिख दो, आर का मान हमारा है एक बटे यू ए। ये न्यूमेरिकल में हमें याद रखना होगा। उसके बाद हमें वायु शीतलक संघनित्र के बारे में हमने बता दिया है, जल शीतलक के बारे में बता दिया है। तो आप लोग ये इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये आप लोग मुझे बताएंगे असाइनमेंट में। Thank you very much. हमारे हिसाब से अब ये चैप्टर का ये वाला टॉपिक ख़त्म हो गया है। अब हम एक बार सिलेबस में देख लेते हैं। देखिएगा सिलेबस में हमारा यही था, heat transfer coefficient, free and forced convection, condenser fouling factor, heat operation. तो ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया है। Thank you very much. सभी लोग इसका नोट्स तैयार कर लें और इसको अच्छी तरीके से याद कर लें।